Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Parwati vlog. तो आज हम हमने ले लिया है मटर, गोभी, एक टमाटर, एक प्याज ले लेंगे, एक आलू ले लिया है हमने और एक गाजर और यहाँ आधा इंच अदरक का टुकड़ा। और उसके बाद इन सभी को अच्छे से धो के और चॉप कर लेंगे। तो यहाँ सारी सब्ज़ियाँ मैंने कट कर ली है, लहसुन कट कर लिए हैं, अदरक और लहसुन को मैंने कूट लिया है और प्याज कट कर लिए हैं, टमाटर भी कट हो चुके हैं और चावल हमने धो के पहले ही रख लिया है। तो सारी तैयारियाँ हो चुकी है, अब चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ रख दिया है मैंने गैस पे कुकर। गर्म होने के बाद अब उसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। आप कोई सा भी ऑयल डाल सकते हैं जो आप यूज़ करते हैं, बट ये मैं यहाँ सरसों का तेल यूज़ करूँगी क्योंकि मैं सरसों का ही तेल यूज़ करती हूँ कुकिंग के लिए। उसके बाद इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच, और ये ब्राउन हो जाए जीरा, उसके बाद प्याज ऐड करेंगे। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे ऑयल के साथ। प्याज को हमें गोल्डन कलर आने तक इसी तरीके से हिलाते हुए भूनना है और जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसमें सारी सब्जियां ऐड करेंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों का पानी सूखने तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे। यहाँ सब्जियां भुन गई है हल्की फुल्की। अब हम इन, इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे सब्जियों में। उसके बाद टमाटर ऐड कर लेते हैं और अदरक लहसुन जो हमने कूट के रखा है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं या बारीक काट के भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ हम मसाले डाल देंगे। तो एक चम्मच मैंने सारे मिक्स मसाले लिए हैं, इसमें सारे मसाले हैं, धनिया, जीरा, काली मिर्च, गरम मसाला सब कुछ है। और आधा छोटा चम्मच हल्दी ऐड किया है मैंने।
मसालों को भून लेंगे और जब मसाले भुन जाए इस तरीके से और सब्ज़ियाँ भी अच्छे से भुन गई है, मसाले भी भुन गए हैं तो अब इसमें चावल ऐड करेंगे। चावल को भी हम एक मिनट भुनेंगे। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक मिनट तक इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए भुनेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और ये देखिए एक मिनट हो चुका है। उसके बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जितना पानी चावल पकने में लगता है, बस उतना ही पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं सारी चीज़ें डल गई है इसमें, पानी भी ऐड हो चुका है। अब हम इसके बंद कर देंगे और एक सीटी आने तक पकाएँगे, क्योंकि ये वाले चावल जो है एक सीटी में पक जाते हैं। आप जो चावल यूज़ कर रहे हैं उस हिसाब से उसे पकाइए। कोई कोई चावल दो सीटी में पकते हैं, बट ये मेरे चावल है वो एक सीटी में अच्छे से पक जाते हैं। और एक सीटी आने के बाद गैस को मैं बंद कर दूँगी और बाकी का ये ऐसे ही भाप से पकता रहेगा। और जब सीटी अपने आप निकल जाए उसके बाद देखिए मैंने कुकर खोला है, कितने अच्छे चावल बन के रेडी हो चुके हैं पुलाव। सर्दियों के मौसम में गरम-गरम ये पुलाव बहुत अच्छा लगता है। इसमें आप मक्खन या फिर घी के साथ इसे खा सकते हैं। तो यहाँ एक एक चावल खिला खिला बना है। ये छोटे वाले चावल यूज़ किए हैं। आप कोई से भी चावल में बना सकते हैं इन्हें और फटाफट से बना के इस तरीके से पेट भर के खा सकते हैं। यहाँ मैंने निकाल लिया है प्लेट में और उसके बाद इसे घी के साथ सर्व किया है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और भी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और इस तरीके से आप भी एंजॉय करिए बना के अच्छी अच्छी रेसिपीज़। मेरे चैनल पे और भी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी है, जाके देखिए। और वो भी अगर पसंद आती हैं रेसिपी तो लाइक उनको भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ घी। घी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं गरम गरम ये चावल।
आप चाहे तो घी की जगह पे बटर सर्व कर सकते हैं, बटर के साथ वो भी बहुत अच्छा लगेगा। और इस तरीके के और वीडियो जाके चैनल पे देख सकते हैं। Thank you for watching.